हेलो एवरीवन, 24 का पेपर हो गया और आप लोगों ने पेपर अच्छा किया है और आप जिस चीज का बेसब्री से इंतजार कर रहे थे, बिल्कुल सुबह से आप लोग मुझे मैसेज कर रहे हैं कि सर Response Key कब आएगी, Response Key कब आएगी। इनफैक्ट पैनिक भी हो रहा है और आपका पैनिक होना बिल्कुल जेन्यून है, उसमें कोई डाउट नहीं। पर अगर आप अभी निमसेट की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाएँगे तो आप देखेंगे एक लाइन आपको मिलेगी, link for challenges and model solution will be available from 11/6/24 5 PM to 13/6/24 5 PM। मतलब अकॉर्डिंग टू दिस लाइन आपको चैलेंजेस करने के लिए और मॉडल सॉल्यूशन के लिए जो पेपर मिलेगा या आपने जो रिस्पॉन्स किया है वो कल आना चाहिए, कल 5 पीएम तक। और आप सुबह से वेट कर रहे हैं, मतलब मैं सुबह से इतने बच्चों के मैसेज के आप सबके जवाब दे चुका, तो मुझे लगा कि एक छोटी सी बात आपको बता दी जाए। आपने पढ़ लिया होगा इस लाइन का मतलब ये निकलता है, यानी वेट करिए कल इवनिंग तक। बट इट डजेंट मीन कि आज या आज रात में नहीं आ सकता, आ जाता है। ये मतलब जो इन्होंने दिया होता है टाइम उससे पहले आने के चांस रहते हैं। जैसे इसके बाद आप जैसे ही Response Key आने का मतलब क्या मैं बता दूँ और आप लोगों को क्या करना है। आपके पास एक रिस्पॉन्स मतलब पूरा पेपर आएगा जिसमें जो उनके सॉल्यूशन है वो दिए होंगे और जो आपने मार्क किए होंगे वो दिए होंगे, राइट। तो आप आप लोग सभी लोग अपना नेट स्कोर चेक करिए, क्योंकि आपने जो अटेम्प्ट किए, अब खेल इस बात का है कि एक्यूरेसी कितनी हाई है। लो कट ऑफ जाएगा नो डाउट, यानी 350 400 जनरल वाले बच्चे भी वेरी वेरी हाई चांस कि वो सेफ जोन में, इवन 400 प्लस वाले तो 100% है, पर 300 350 वाले भी हैं। कैटेगरी में तो अगर ओबीसी है तो 50 मार्क्स कम तक कम कर सकते हैं, एससी एसटी वाले तो 100 100 बाई 50 तक कम कर सकते हैं। बट ये सब चीजें हमें पता चलेंगी जब जब हम एक बार प्रॉपरली चेक करेंगे। अच्छा, ये चेक करने के बाद भी कोई आपका रिजल्ट नहीं आएगा, पर आपको आपका स्कोर पता चलेगा। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट चीज, इस लाइन का मतलब समझिए, link for challenges and model solution will be available from 11/6। आपने जो मार्क किए हैं आपको लगता है ये सही है, पर उन्होंने जो आंसर दिया आपको लगता है वो रॉन्ग है, तो आप उसको चैलेंज कर सकते हैं। और चैलेंज करने के लिए आपके पास 13 तारीख तक का समय होगा, यानी 13 जून तक आप जमा कर सकते हैं। किन क्वेश्चन को चैलेंज करना है, आ, करना चाहिए, उसके लिए डेफिनेटली मैं आपकी हेल्प करूँगा। जैसे ही पेपर आएगा उसके बाद आप लोगों को जिन जिन क्वेश्चन में डाउट लगता है आप मुझे भेजें, मेरा नंबर आपके पास है ही, डिस्क्रिप्शन में भी नंबर दिया है। और फिर मैं आपके साथ, आपके साथ एक सेशन लूँगा और उन क्वेश्चन को मैं आपको बाकायदा प्रूफ के साथ समझाऊँगा। मे बी चैलेंजेस के लिए अवेलेबल हो या ना हो, होंगे तो आप लोगों से बोलूँगा करिए, हो सकता ना हो तो मैं मना करूँगा, फिर भी आपकी मर्जी है कि आप करना चाहें ना करना चाहें। क्योंकि अक्सर ये होता है, जैसे मैंने हर साल जो बताता हूँ चैलेंजेस के लिए, वो क्वेश्चन चैलेंजेस होते हैं। और चैलेंजेस का मतलब होता है आप उन्हें अगर चैलेंजेस करते हैं और उन्होंने उसको कंसिडर कर लिया तो उस मार्क्स, उस क्वेश्चन को ही वो रिमूव कर देंगे, यानी फिर आपका स्कोर, मान लीजिए मैथ्स में एक क्वेश्चन कैंसिल होता है तो आपका 1000 की जगह 988 टोटल हो जाएगा। या मान लीजिए रीजनिंग का एक क्वेश्चन कैंसिल होता है तो 994, 6 नंबर कम हो जाएंगे, या कंप्यूटर का एक क्वेश्चन होता है या इंग्लिश का। तो इस तरह से जैसे अगर हम 22 के पेपर में देखें तो 48 मार्क्स के चैलेंजेस क्वेश्चन कम हुए तो 948 में टोटल बना। तो अब वो डिपेंड करेगा, अभी के हिसाब से देख के हम कुछ कह नहीं सकते। तो आप लोग सबसे पहले पैनिक मत होइए। दूसरा, आप लोग अच्छा करके आए। अगर आप 25 के आसपास मैथ्स में, 15 के आसपास एलआर में और 15 के आसपास कंप्यूटर में किया हुआ है तो एक अच्छा स्कोर है। बट अब एक्यूरेसी पे सारी चीजें डिपेंड करेंगी, उसके ऊपर तो प्लस पॉइंट है ही। तो आप लोग रुक जाइए, इस लाइन को फिर बोल रहा हूं, link for challenges and model solution will be available from 11/6, मतलब कल शाम को आना चाहिए 5 पीएम पे। बट आप आज भी चेक करिए, रात को भी करिए, और मैं आपको बोलूं आप नहीं भी करेंगे, जैसे ही आएगा मैं आपको खुद ही इन्फॉर्म कर दूंगा। आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, स्ट्रेस मत लीजिए, थोड़ा रिलैक्स लीजिए। जो पेपर आपको आपने दिया है दे दिया, जो आप बेस्ट कर सकते थे कर आए। अब बाकी Response Key के बाद पता चलेगा, पर अभी भी ये एकदम नहीं पता चलेगा कि इस मार्क्स पे क्या रैंक बनेगी। वो हमें ट्वेंटी फिफ्थ को इन्होंने बोला रिजल्ट आएगा, हो सकता है ट्वेंटी फिफ्थ के पहले आ जाए, जैसे नीट में हुआ, स्पेशली नीट में 15 जून को आना था पर 4 जून को दे दिया, तो मे बी कि जल्दी भी आ जाए और हो सकता है ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फिफ्थ को ही आए, let's see. But in between आप लोगों ने पेपर अच्छा किया है और आपका अगर एक सेफ जोन है जो मैंने आपको स्कोर बताया है, तो मैं आपको बोलूंगा आप अपनी लैंग्वेजेस की पढ़ाई चालू कर दें, वो आपके लिए अच्छा रहेगा। Thank you, मिलते हैं फिर।